नमस्कार दोस्तों, नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, सभी दोस्तों को राम राम। आ जाओ भाई, फटाफट आ जाओ। दोस्तों आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, आज विज्ञप्ति संशोधन जारी कर दिया है पशु परिचर, आप सबको पता है, पढ़ लिया होगा। कल मैंने स्टेटस लगाया था परसों की 100% इस महीने के अंत में फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। आज फिर से कह रहा हूं, और जब कोई नहीं कह रहा था तब से मैं कह रहा हूं कि 20 तारीख के बाद इसके फॉर्म शुरू हो जाएंगे, ठीक है। पहले मैंने कहा था दीपावली से पहले होंगे, 11 को हुए थे फॉर्म। जब जब मैंने कहा है वो सत्य हुआ है और आगे भी सत्य होगा। फिर से कह रहा हूं कि पशु परिचर की वैकेंसी बहुत बड़ी वैकेंसी है, 10वीं पास है, कोई डिप्लोमा कुछ भी नहीं चाहिए और शानदार नौकरी है, तो लग जाओ। अपने ऑफलाइन दूसरा बैच स्टार्ट कर दिया है और ऑनलाइन भी बैच स्टार्ट है इसका, आप ऑनलाइन भी ले सकते हो, ठीक है। बुक है, बुक मार्केट में आ गई है। और इधर देखो, आज आगे क्लास शुरू करते हैं। आज का अगला क्वेश्चन, गुलाम खां का मकबरा कहां पर स्थित है? बताए दोस्तों, गुलाम खां का मकबरा। Shri Pal good evening, good evening, good evening, good evening. Ghulam Khan का मकबरा कहां पर स्थित है? जोधपुर, जयपुर, उदयपुर, राजसमंद, कहां पर स्थित है? इशू जोधपुर। क्या आएगा दोस्तों? जोधपुर। करण सिंह ने किस ग्रंथ की रचना की? करण सिंह, ध्यान रखना दोस्तों, करण सिंह को, करण सिंह को साथियों ने, साथियों ने जहांगल धर बादशाह की उपाधि दी, जो इसके साथ थे उन्होंने। और ये साहित्यकारों के साथ मिलकर, सर जीके की बुक मिल जाएगी, बात कर लेना, बता दूंगा। अभी सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो, क्योंकि आपको पता है मैं पढ़ाते समय डिस्टर्ब कभी नहीं होता हूं। जो चीजें होती है कोर्स बुक सब बता देता हूं लास्ट में आराम से, ठीक है। तो साहित्यकारों के साथ मिलकर इन्होंने साहित्य कल्पद्रुम नामक पुस्तक लिखी थी। साहित्यकारों के साथ मिलकर कल्पद्रुम पुस्तक लिखी थी, ठीक है। किसने? करण सिंह ने। अब ये क्वेश्चन आया था एग्जाम में, ये क्वेश्चन आया था कि सूर सिंह के बाद बीकानेर का राजा कौन बना? करण सिंह। कौन बना? करण सिंह। और एक एग्जाम में आया था कि महाराजा राय सिंह, राय सिंह के बाद राजा कौन बना? सूर सिंह। सूर सिंह के बाद कौन बना? करण सिंह। कौन बना? करण सिंह। सर मेरा राम दीपू वो होगा है, पता नहीं क्या बोल रहे हैं। इधर देखो नेक्स्ट, 4-5 जनवरी 1544 ईस्वी में शेर शाह सूरी, शेर शाह सूरी व मालदेव के मध्य कौन सा युद्ध लड़ा गया? कौन सा युद्ध लड़ा गया? कौन सा युद्ध लड़ा गया? कमर कसलो, वैकेंसी आ गई है, जून में इसकी एग्जाम होगी। मैं क्लास लेके बात करूं राम स्वरूप, हाँ तो मैं मिल लूंगा अभी थोड़ी देर में, क्लास ले लूं। यूट्यूब पे चल रही है, आजा यूट्यूब पे ले रहा हूं, देख ले। नहीं यहाँ पे हूं मानसरोवर, ठीक, वेरी गुड, ध्यान रखना। राम राम भाई, राम राम, ध्यान रखना भाई। गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था। कौन सा युद्ध हुआ था? गिरी सुमेल का युद्ध। अब देखो गिरी सुमेल का युद्ध क्यों हुआ, वो उसका कारण सुनना। गिरी सुमेल का युद्ध क्यों हुआ, इसका कारण सुनना गौर से। यानी मालदेव ने शेर शाह सूरी का अपमान किया था। शेर शाह सूरी का क्या किया था? अपमान किया था। बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध हुआ था, उसके अंदर शेर शाह सूरी को शेरशाह सूरी ने हुमायूं को पराजित करके बाहर कर दिया था, सभी राजाओं को निमंत्रण दे दिया था। बहुत लंबी चौड़ी कहानी है, आप तो ये ध्यान रखना कि नाराज हो गया था शेर शाह सूरी मालदेव से, और फिर युद्ध हुआ था गिरी सुमेल, या इसको कहते हैं जेतारण का युद्ध। लंबी चौड़ी कहानी है, अगर आप समझना चाहते हो तो मैं साथ साथ समझाता चलो। जेतारण का युद्ध, अब ये मैं बता ही देता हूं आप सबको कि ये युद्ध क्यों हुआ था, एक मिनट के लिए सुनना। देखिए हुआ क्या था कि ये तो एक युद्ध हुआ बिलग्राम, गौर से सुनना, गिरी सुमेल का युद्ध क्यों हुआ, एग्जाम में आता है, एग्जाम में पूछते हैं। सुनो, बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध, बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध। देखिए दोस्तों ये कहां हुआ था, ये यूपी में हुआ था, ठीक है। किस किस के मध्य हुआ था? हुमायूं व शेर शाह सूरी के मध्य, हुमायूं व शेर शाह सूरी के मध्य। गौर से सुनते जाना। इस शेर शाह सूरी ने इसकी पिटाई की, किसकी? हुमायूं की, और इसको भारत से बाहर कर दिया, भारत से बाहर किया किसने? शेर शाह सूरी ने। फिर से सुनना, बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध हुआ हुमायूं और शेर शाह सूरी के मध्य, ठीक है। इस युद्ध में शेर शाह सूरी ने हुमायूं को यहां से बाहर कर दिया, भारत से बाहर कर दिया कि गोली हो जा, और सभी राज सभी राजाओं के पास एक पत्र भेज दिया किसने? शेर शाह सूरी ने, कि जहां भी हुमायूं दिखाई दे इसको बंदी बना लेना, और तुम्हारे बस की बात ना हो तो मेरे को सूचना दे देना। भाई साहब उस समय मारवाड़ का राजा था मालदेव। कौन था? मालदेव। ये ये जो मालदेव है ना, इसने कहा था हुमायूं से कि मेरी सहायता ले ले, लेकिन हुमायूं ने मना कर दिया था उस समय। अब भाई साहब दो वर्ष बाद में सहायता लेने के लिए, दो वर्ष बाद सहायता लेने के लिए मालदेव के पास आके कहता है हुमायूं, छुप छुप क्या है कि भाई कोई देख ना ले, और भाई साहब आके कहता है कि यार भाई साहब मालदेव मुझे कैसे भी करके और तू सैनिक सहायता दे दे। तो इसने कहा सुन, आला कमान का आदेश है कि तू जहां भी दिखाई दे तुझे बंदी बना लिया जाए, या मैं उसको सूचना दूं, लेकिन तू जैसे आया ना वैसे लौट जा। इस बात का पता लग गया कल्याणमल को।
और कल्याणमल भाई साहब यहां से गोली हो गया दिल्ली, और जाकर शेर शाह सूरी से कहता है कि महाराज आपको पता है कल मारवाड़ में आके गया है मालदेव, वो सॉरी हुमायूं मालदेव के पास। इसने कहा है, बोले हाँ। तो बताओ इसका अपमान होगा कि नहीं होगा? अरे अपमान होगा कि नहीं होगा? अपमान किया था किसका? शेर शाह सूरी का। किसने? मालदेव ने। तब जाकर इनके मध्य कौन सा युद्ध हुआ था? गिरी सुमेल का युद्ध। समझ में आया कि नहीं आया? थम करिए, सुनिए। शेर शाह सूरी का अपमान किया था किसने? मालदेव ने। किसने किया था? मालदेव ने। मारवाड़ के आस्थान ने मार राठौड़ों की शक्ति का केंद्र किसे बनाया? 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 बताइए दोस्तों, शक्ति का केंद्र किसे बनाया? Deepu, Maya, Santosh, Anita, S S, girl, Shilpa और दीपू, वेरी गुड, सभी बच्चों का सही है। अब सुनो, गुंदोज को बनाया था। किसको बनाया था? गुंदोज को बनाया था, ये ध्यान रखना। और ये नेक्स्ट, दल थम्मन की उपाधि जहांगीर ने किसे प्रदान की थी? किसे प्रदान की थी बताइए, किसे प्रदान की थी? Mamta Kumari ji good evening, good evening, good evening, thank you. मेरा नाम जीविका है। अच्छा जीविका, अच्छा धरती पे जीवित हो <laughs> इसलिए जीविका नाम पड़ गया, बहुत अच्छी बात है। लड़की हो लड़ सकती हो, है, वेरी गुड जीविका। ठीक है जी जीविका जी, आप जीवित ही रहो हमेशा, अमर रहो, आबाद रहो। इधर देखो, गज सिंह आएगा। गज सिंह के दो पुत्र थे। गज सिंह के कितने पुत्र थे? दो पुत्र थे। गज सिंह को जहांगीर ने दल थम्मन की उपाधि दी। सबसे पहले तो आपको समझना है कि इसका अर्थ क्या होता है। समूह को रोक कर रखने वाला, समूह को रोक कर रखने वाला, रोक कर रखने वाला, समूह को रोक कर रखने वाला, पहली बात। अगली बात आ जाओ, गज सिंह के दो पुत्र थे साहब। एक बड़ा बेटा था अमर सिंह राठौड़, अमर सिंह राठौड़ और दूसरा था जसवंत सिंह। एक दासी थी, उस दासी से प्रेम करता था कौन? गज सिंह। कौन करता था रे? गज सिंह। चाय पियोगे क्या? ओम भूर्भुवः स्वः तस्य विदुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। आह, देखिए, बड़ा बेटा था अमर सिंह राठौड़, छोटा बेटा था जसवंत सिंह। गज सिंह एक दासी से प्रेम करता था। पील, पियो सर भगवान के भोग लगा के। <laughs> देखो आप मेरे भगवान हो, ठीक है। हाँ देखिए, यहां पे एक लड़की दासी थी, उससे प्रेम करते थे गज सिंह। छुप छुप के देखते थे कौन? अमर सिंह राठौड़। ओहो, मेरे बापूजी कौन के साथ बैठे हुए हैं, हैं? आपने देखा होगा कि सिटी के अंदर छोरे गांव से आते हैं, ये छोरे बड़े तेज होते हैं बेटे, इनको पता चल गया कि मोटा लुगाई इस कमरे में रहते हैं, तो इनकी हरकतें शुरू हो जाती हैं। आप देखा करो, जंगला आ गया, कोई जाली आ गई, तो देखा करो कैसी हरकत करते हैं। ऐसी हरकतें कौन करता है? गंवार। कौन करता है? गंवार। तो शाहजहां के दरबार में शाहजहां के साले थे सलावत खां, उसने अमर सिंह को गंवार कह दिया। क्या कह दिया? गंवार। तो भाई साहब अमर सिंह को गुस्सा आ गया और शाहजहां के साले सलावत खां की हत्या कर दी कटार से, गप। ठीक है, आपकी क्लास पढ़ने में इंटरेस्ट है मुझे, बहुत बहुत धन्यवाद जी। ठीक है, तो यहां पे इसे कटार का धनी कहते हैं। कटार का धनी किसे कहा जाता है? अमर सिंह राठौड़ को। किसे कहा जाता है? अमर सिंह राठौड़ को। तो दासी के कहने पे इसको यहां से निकाल दिया। राजा कौन बना? जसवंत सिंह। कौन बना था? महाराजा जसवंत सिंह। किस रियासत के उमेद सिंह शासक थे? बताइए, बताइए मेरे लड्डू गोपालो, बताइए।
Good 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 good. ध्यान रखना, किस रियासत के उमेद सिंह शासक थे? तो जोधपुर के महाराजा थे। उमेद सिंह ने उमेद भवन, जिसे कहते हैं छीतर महल का निर्माण करवाया। ये तीन भागों में बटा हुआ है। कितने भागों में? तीन भागों में बटा हुआ है। उमेद भवन तीन भागों में बटा हुआ है। कितने भागों में बटा हुआ है? तीन भागों में बटा हुआ है। ये कहां के राजा थे? ये मारवाड़ के राजा थे, यानी जोधपुर के शासक थे। राठौड़ शब्द किससे बना है? जो दक्षिण की एक जाति थी। ये मैंने समझाया था, बहुत अच्छे से समझाया था कि अब इधर देखो, ये भारत है, दक्षिण भारत। कौन सा भारत है? दक्षिण भारत। यहां पे एक जाति थी राष्ट्रकूट। कौन सी जाति थी? राष्ट्रकूट। इस राष्ट्रकूट ने कन्नौज के ऊपर आक्रमण किया और अधिकार कर लिया। कन्नौज यूपी में है। यहां पे कौन आके रहने लग गए? राष्ट्रकूट। यहां से एक बंदा कन्नौज आ गया, वो सॉरी बदायूं आ गया। गांव है यूपी में ही, बदायूं गांव। ये कहां है? यूपी में ही है, कन्नौज में ही। यहां पे भी कौन आ गए? राष्ट्रकूट। गौर से सुनते जाना। और यहां से राजस्थान में आए रावसिया, तो वो राष्ट्रकूट ना लगा के क्या लगाया? राठौड़। क्या लगाया? राठौड़। समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आया ना। दक्षिण में एक जाति थी राष्ट्रकूट, इसने कन्नौज पर अधिकार किया। कन्नौज से एक शाखा बदायूं आ गई, वो भी राष्ट्रकूट कहलाई। ये राजस्थान में आए, क्या कहलाए? राठौड़ कहलाए। तो राष्ट्रकूट और राठौड़ एक ही है, अलग अलग नहीं है। साहित्यकार दयालदास सिंह राठौड़ों की उत्पत्ति किससे मानी है? ब्राह्मण वंश, हूणों से, राष्ट्रकूटों से, विदेशी जाति सीतियन से। बताओ। देखिए सबसे पहले और सही आंसर किसका आता है? दयालदास, राठौड़ों की उत्पत्ति। दयालदास ने राठौड़ों की उत्पत्ति किनसे बताई है? सबसे बेस्ट और सबसे उत्तर किसका सही आता है ये देखना है। बताए मेरे लड्डू गोपाली। वेरी गुड। गई भैंस पानी में।
सभी बच्चों का सही आ रहा है, बिल्कुल सही है। राष्ट्रकूटों से, किससे बताया है? राष्ट्रकूटों से। मुंडियार री ख्यात का विषय है, मुंडियार री ख्यात जिसके लेखक हैं दयाल दास, दयाल दास। मुंडियार री ख्यात के लेखक कौन है? दयाल दास हैं। मुंडियार री ख्यात दयाल दास, मुंडियार री ख्यात दयाल दास। माया कुमारी, मुंडियार री ख्यात, मुंडियार री ख्यात, मुंडियार री ख्यात। अजमेर के चौहान, मेवाड़ के गुहिल, मारवाड़ के राठौड़, नाडोल के चौहान, नाडोल के चौहान। बताइए। वेरी गुड, बहुत अच्छा है। मारवाड़ के राठौड़, दयालदास जी है, राठौड़ों का इतिहास लिखा है, बिल्कुल आपका सही उत्तर आया है। मल्लीनाथ ने राव चूड़ा को कहां की जागीरी प्रदान की थी? बताओ कहां की जागीरी प्रदान की थी? मल्लीनाथ जी लूनी नदी के किनारे, लूनी नदी के किनारे, लूनी नदी के किनारे इनका मंदिर है। लूनी नदी के किनारे इनका क्या है? मंदिर है। ध्यान रखना, इन्हीं के नाम पर, इन्हीं के नाम पर, के नाम पर, इन्हीं के नाम पर गाय व घोड़ों की नस्ल प्रसिद्ध होती है। गाय व घोड़ों की नस्ल प्रसिद्ध की जाती है, नस्ल प्रसिद्ध की जाती है। बताओ दोस्तों, गाय व घोड़ों की नस्ल प्रसिद्ध की जाती है। देखो किसी भी बच्चे का सही नहीं आ रहा है, दे रहे हैं फाप जहां मर्जी आए वहीं की, तो दे आएगा। सालोड़ी, ध्यान रखना भाई, कहां की प्रदान की थी? सालोड़ी की। बीकानेर के राय सिंह ने दो मुगल बादशाहों की सेवा की थी, वे कौन कौन से हैं? राय सिंह दो मुगलों के समकालीन थे। कितने मुगलों के समकालीन थे? दो मुगलों के समकालीन थे। कौन कौन थे दो मुगलों के समकालीन? राय सिंह, अकबर और जहांगीर। कहां है? ये रहा। अब सुनिए, इन्होंने खुद ने राय सिंह ने, राय सिंह को महाराजा की उपाधि मिली हुई है, महाराजा सबसे पहले इनको ही मिली थी। ये मान सिंह के बाद, मान सिंह के बाद उच्च कोटि का मनसबदार था, उच्च कोटि का मनसबदार था, यानी 6000 मनसबदारी मिली थी। कितनी मनसबदारी मिली थी? 6000 मनसबदारी मिली थी, ध्यान रखना। और इन्होंने ही जूनागढ़ का किला बनाया था, जूनागढ़ का किला इसी ने बनाया था, जिसे जमीन का जेवर कहते हैं, जमीन का जेवर कहते हैं। राय सिंह ने गुजरात के इब्राहिम मिर्जा को पराजित किया, गुजरात के इब्राहिम मिर्जा को पराजित किया। और इन्होंने ही 1583 दत्तानी के युद्ध में प्रधान सेनापति बनाया गया था। जैसे मान सिंह को बनाया गया हल्दीघाटी का, और राय सिंह को बनाया गया दत्तानी के युद्ध का। नेक्स्ट, जोधपुर के नजदीक वह एक स्थान जो हिंदू एवं जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है एवं जिसका निर्माण 8वीं 12वीं शताब्दी के बीच गुर्जर प्रतिहार वंश द्वारा किया गया था। ये कम से कम 5 बार आ गया है, ज्यादा समय इस पे खराब नहीं करेंगे। ओसिया। राजस्थान के उस प्रांत का नाम क्या है जहां सामंतों की 4 श्रेणियां थी? ठीक है, तो ये तो आप देखते ही बता दोगे आप कौन सा हो सकता है वो, बताओ। गनायत, राजवी, सरदार, मुस्तेदी, बताओ। यही है ना, चारों, चार श्रेणी थी, बताइए। उत्तर सबका सही आना चाहिए, सभी बच्चों का सही है। मारवाड़ आएगा, क्या आएगा लड्डू गोपालो? मारवाड़। नेक्स्ट, महाराज गंगा सिंह ने किस क्रांतिकारी के बीकानेर आगमन पर प्रतिबंध लगाया था? यानी गंगा सिंह ने प्रतिबंध लगा दिया था। गंगा सिंह ने, क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना, गंगा सिंह ने किस क्रांतिकारी के बीकानेर आगमन पर प्रतिबंध लगाया था? जमनालाल बजाज, केसरी सिंह बारहठ, सागरमल गोपाल, जयनारायण व्यास। जयनारायण व्यास पे लगाया था जोधपुर का राजा, जोधपुर का राजा इसके ऊपर लगा दिया था, ध्यान रखना, जोधपुर के महाराजा ने इनके ऊपर लगा दिया था। बताइए मेरे लड्डू गोपालो क्या आएगा, सभी को बताना है। तो ध्यान रखना, जमना लाल बजाज के ऊपर गंगा सिंह ने प्रतिबंध लगा दिया था कि मेरी सीमा में तू दिखाई नहीं देगा। ध्यान से सुन ले कान खोल के, मेरी सीमा में दिखाई नहीं देगा।
नागौर के पास चूंडासर, ठीक है, गांव किसने बसाया था? जो चूड़ासर है, जो चूंडासर है, वो किसने बसाया था? किसने बसाया था ये आपको बताना है। सदा ने, उदा ने, रणमल ने, राव चूड़ा ने। नागौर के पास चूड़ासर, नागौर के पास चूड़ासर गांव किसने बसाया था? देखो सारे बच्चों के अच्छे उत्तर आ रहे हैं, मन खुश होता है कि हाँ अपने बच्चे पढ़ाई में अच्छे हैं, मन लगा के पढ़ रहे हैं और वास्तव में इनकी रुचि है। ठीक है, उत्तर दिया करो और क्वेश्चन करोगे तो आपके बहुत शानदार शानदार रिजल्ट आएगा। राव चूड़ा। राजस्थान राज्य अभिलेखागार का मुख्यालय कहाँ है? देखो राजस्थान राज्य अभिलेखागार के सामने, के सामने, सामने तू मेरे सामने, ठीक है, सामने क्या है? टेसी टोरी का स्मारक है। टेसी टोरी का स्मारक है। टेसी टोरी का क्या है? स्मारक है। टेसी टोरी ने पृथ्वीराज राठौड़ को डिंगल का हेरोज कहा था। डिंगल का क्या कहा था? हेरोंज कहा था। इसी टेसी टोरी ने, कहाँ के थे ये? इटली के। राहुल गांधी के कुछ लगते होंगे ये, ठीक है, हाँ, सोनिया गांधी इटली की तो है ना, वेरी गुड। इसी टेसी टोरी ने, इसी टेसी टोरी ने पृथ्वीराज राठौड़ को, पृथ्वीराज राठौड़ को डिंगल का हेरोंज कहा, डिंगल का हेरोंज कहा। तो बीकानेर में है ये, कहाँ है? बीकानेर में है। मारवाड़ के महाराजा गज सिंह की मृत्यु कहाँ हुई थी? मारवाड़ के गज सिंह की मृत्यु कहाँ हुई थी? ये वही गज सिंह है जिसके पुत्र थे दो, अमर सिंह और जसवंत सिंह। ये वही है जिसको जहांगीर ने, जहांगीर ने दल थम्बन की उपाधि दी। दल थम्बन, दल थम्बन की उपाधि दी। दल थम्बन की क्या दी थी? उपाधि दी थी। बताओ दोस्तों कहां हुआ था इनका देहांत? देखिए सबसे पहले आगरा, लाहौर, जोधपुर, दिल्ली। तो सभी लड्डू गोपालों का सही आ रहा है। इसका लाहौर में क्या हुआ था? देहांत हुआ था। किस राजा के दरबार में विभिन्न विषयों की बाईसी परमार ज्योतिषी विद्यमान थी? सवाई प्रताप सिंह, सवाई जय सिंह, राजा मान सिंह और महाराणा राज सिंह। बताइए, सुनो, बाईसी परमार, बाईसी ज्योतिषी, बाईसी गुणीजन, गुणीजन, बाईसी विद्यमान, विद्यमान रहते थे, वो था सवाई प्रताप सिंह। सवाई प्रताप सिंह ने हवा महल का निर्माण करवाया था। हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? सवाई प्रताप सिंह ने। इन्होंने ही तुंगा का युद्ध लड़ा। ये सन आती है भाई, तुंगा का युद्ध कब हुआ? तुंगा का युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ सत्यासी। तुंगा का युद्ध सत्रह सौ सत्यासी, दौलत सिंधिया और I am from Jalore, Ganesh Kumar Saini ji Ram Ram. ठीक है, तो ध्यान रखना तुंगा का युद्ध एग्जाम में आता है, सन पूछते हैं। हवा महल का निर्माण करवाया, बाईसी गुणीजन, बाईसी विद्वान, बाईसी ज्योतिषी, बाईसी परमार, ये सवाई प्रताप सिंह के दरबार में रहते थे। इन्हीं के काल में बंसीधर भट्ट, बंसीधर भट्ट महाराष्ट्र से नाट्य शैली लेकर आया था। नाट्य शैली तो जानते हो ना, नाट्य शैली जिसकी प्रसिद्ध नृत्यांगना गोहर जान थी। कौन थी? गोहर जान थी। बप्पा का स्मारक या समाधि कहाँ है, इसके बारे में मैंने पूरी डिटेल बता दी, उत्तर आपको बताना है। राधे राधे गणेश, हाँ जॉब लग गया भाई गणेश, तेरे को बधाई हो और शुभकामनाएं। और हम इंतजार कर रहे हैं कि तू मिठाई कब लेके आए, इस डिजिटल के सामने इस बच्चों से रूबरू कब होगा। ठीक है, मैं तो ये चाहता हूं जो बच्चा जॉब लगे आओ और अपने जो पढ़ाई है वो बच्चों में शेयर करो कि आपने अतुल राजस्थान से पढ़ के लगे हो, तो यार कभी तो आओ ताकि मजा आए। आप इन बच्चों को बताओ, है ना। बप्पा का स्मारक, बप्पा का स्मारक कहाँ है? तो ध्यान रखना नागदा में है। कहाँ है? नागदा। देखिए दोस्तों, पशु परिचर का संपूर्ण ऑनलाइन कोर्स उनतीस सौ निन्यानवे रुपए का है। अगर आप फर्स्ट पेपर लेते हो ग्यारह सौ निन्यानवे, सेकंड लेते हो नौ सौ निन्यानवे। ये रिकॉर्डेड कोर्स है और ये लाइव प्लस रिकॉर्डेड कोर्स है, ठीक है। और ऑफलाइन आना चाहो तो मोस्ट वेलकम है। अभी दस हजार फीस है, बैच स्टार्ट कर दिया मॉर्निंग में, ठीक है। दूसरा बैच स्टार्ट हो गया है, जिसको भी आना है वो आ सकता है, मोस्ट वेलकम है। आज के लिए इतना ही, और ज्यादा संपर्क के लिए कोचिंग के लिए पूछना चाहो तो ये कोचिंग के नंबर है, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद, शुभ रात्रि, मिलते हैं कल।